तो गाइस आज की वीडियो में मैं आप लोगों से सैमसंग के पांच ऐसे फीचर्स के बारे में बात करने वाला हूं जिसको आप लोग नहीं जानते हैं या फिर जानते भी हैं तो बहुत ही ज्यादा इसको आप लोग कम यूज करते हैं। क्योंकि गाइस मैंने अक्सर ऐसा देखा है कि बहुत सारे लोग जो है सैमसंग का फोन यूज करते हैं, लेकिन उनके फोन्स में मैंने इस चीज की कमी देखी है, उनके फोन्स में बहुत ही ज्यादा कमाल कमाल के सैमसंग के फीचर्स होते हैं लेकिन वो लोग यूज नहीं करते हैं। तो फिर चलिए हम लोग वन बाय वन इन सारे फीचर्स को देखते हैं। तो गाइस आज की लिस्ट में सबसे पहला फीचर Samsung Pass निकल कर आता है। इसके बारे में आप लोगों में से काफी सारे लोग जानते हैं, लेकिन जो लोग नहीं जानते हैं उनको मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि Samsung Pass का जो फीचर्स है वो बहुत ही ज्यादा कमाल का है। अब जैसे गाइस होता यह है कि हम लोग कहीं पर भी लॉग इन करते हैं तो लॉग इन करने के लिए हम लोगों को ईमेल आईडी या फिर पासवर्ड या फिर नंबर से हम लोग लॉग इन करते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में हम लोगों को कभी कभी होता ही है कि बार बार उसी सेम आईडी को लॉग इन करना पड़ता है। लेकिन गाइस अगर आप लोग अपने फोन के अंदर Samsung Pass नाम के फीचर को इनेबल कर लेते हैं तो आप लोग जब भी किसी भी वेबसाइट पर लॉग इन करेंगे या फिर जो भी इसके सपोर्टेड एप्लीकेशन है उसके अंदर अगर आप लोग लॉग इन करेंगे तो उसके बाद आप लोगों को आईडी और पासवर्ड से एक बार लॉग इन करना पड़ेगा। इस Samsung Pass के अंदर आप लोगों को आईडी और पासवर्ड जो है सेव हो जाएगा। नेक्स्ट टाइम जब भी आप लोग लॉग इन करेंगे मैनुअली जो है आईडी और पासवर्ड देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब इसके और भी कुछ ज्यादा ही फीचर्स हैं, जैसे कि इसके अंदर हम लोग आईडी और पासवर्ड को तो सेव कर ही सकते हैं। अगर आप लोगों का कोई private notes है तो आप लोग इसके अंदर उसको भी लिख सकते हैं। या फिर गाइस अगर आप लोग बैंक का कार्ड यूज करते हैं, क्रेडिट कार्ड हो गया, डेबिट कार्ड हो गया, उसके डिटेल्स को आप लोग इसके अंदर सेव करके रख सकते हैं। और गाइस यहाँ पर जो इसका फीचर्स है, जैसे ही आप लोग अपने फोन को रीसेट करने के लिए जा रहे हैं यानी कि फॉर्मेट करने के लिए जा रहे हैं, तो इसके अंदर होता यह है कि आप लोग इसका बैकअप बनाकर को भी पासवर्ड लगाकर अपने फाइल मैनेजर के अंदर स्टोर कर सकते हैं, जिसकी वजह से ये बहुत ही ज्यादा कमाल का फीचर्स हो जाता है सैमसंग फोन के अंदर। और गाइस यहाँ पर मैं आप लोगों को दूसरे फीचर के बारे में बताऊं तो ये तो उससे भी ज्यादा कमाल का है। इसका नाम है फाइंड माई मोबाइल। इसको आप लोगों को अपने सैमसंग फोन के अंदर इसको इनेबल करना पड़ता है। इसके ऊपर मैंने एक पूरा डिटेल में वीडियो बनाया है, अगर आप लोग उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक मैं आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पर आप लोगों को आई बटन में दे दूंगा। आप लोग कहीं से भी जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। इनकेस अगर आपका फोन जो है गुम हो जाए, ऐसे सिचुएशन के लिए Samsung Find My Mobile का आप लोग यूज कर सकते हैं। इसके अंदर जो फीचर है वो सबसे ज्यादा कमाल का ये है गाइस कि आप लोगों के फोन में अगर डेटा कनेक्शन ऑन है या फिर ऑफ है तब भी आप लोग अपने फोन को जो है लोकेट कर सकते हैं। अब हम लोग बढ़ते हैं आज के इस लिस्ट के नेक्स्ट फीचर्स की तरफ, जिसका नाम है guys owner information in lock screen. इसके अंदर जो है अपने ईमेल आईडी को दे सकते हैं या फिर आप लोगों का फोन नंबर है, आप लोग अगर उसको देकर रखते हैं, इन केस अगर आप लोगों का फोन गुम हो जाता है, अगर आपका फोन किसी ऐसे बंदे के हाथ लग जाता है जो कि बहुत ही ज्यादा ऑनेस्ट है, तो बहुत ही ज्यादा चांस है कि वो आप लोगों का फोन जो है आपको कांटेक्ट करके वापस लौटा दे। अब गाइस हम लोग बढ़ते हैं आज के इस लिस्ट के चौथे फीचर्स की तरफ। इस फीचर का नाम है Bixby Voice Assistant. अगर गाइस आप लोगों ने इस फीचर को इनेबल करके नहीं रखा है तो आज ही इसको इनेबल कर लीजिए। बहुत बार होता ही है गाइस कि हम लोग किसी काम में बिजी होते हैं या फिर हमारा जो फोन है हमसे थोड़ी दूरी पर होता है और हम लोगों को अपने फोन को एक्सेस करना होता है, जैसे कि उसको साइलेंट करना हो गया या फिर डिस्प्ले का टाइमर है उसको हम लोग कम या फिर ज्यादा कर सकते हैं। और भी बहुत सारे काम है जो कि हम लोग बिक्सबी असिस्टेंट से करवा सकते हैं।
Hi Bixby, set the screen timeout to 10 minutes.
Okay, the screen timeout is now set to 10 minutes.
Hi Bixby, open Google Chrome. Hi Bixby, today is my birthday.
Time to drop some birthday beats.
अब जो आज की इस लिस्ट का नेक्स्ट फीचर यानी कि पांचवा फीचर है उसका नाम है Bixby Routine. इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है। अगर गाइस आप लोग उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो उस वीडियो का भी लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगा। आप लोगों को मैं यहाँ पर एग्जाम्पल से समझाता हूँ। जैसे आप लोग क्रोम पर किसी भी आर्टिकल को पढ़ने के लिए जाते हैं और आप लोगों का जो स्क्रीन टाइम आउट है वो थर्टी सेकंड या फिर वन मिनट है, लेकिन हम लोगों को पढ़ने में ज्यादा टाइम लेना है, जैसे कि दस मिनट या फिर उससे भी ज्यादा। तो अब ऐसे में जो क्रोम ओपन होगा तब भी हम लोगों का जो स्क्रीन टाइम आउट है वो सेम ही रहेगा, यानी कि तीस सेकंड या फिर एक मिनट, जो भी आप लोगों ने डिफॉल्ट में लगा कर रखा है। लेकिन गाइस अगर आप लोग Bixby Routine का यूज करते हैं तो इसके अंदर आप लोगों को सिलेक्ट करने का ऑप्शन होता है कि जैसे ही आप लोग क्रोम खोलेंगे मेरा जो स्क्रीन टाइम आउट है वो पांच मिनट या फिर दस मिनट हो जाए। इसी तरीके से हम लोग अलग अलग रूटीन्स को लगा सकते हैं। तो ये था गाइस सैमसंग का पांच बहुत ही ज्यादा कमाल का फीचर्स जिसको आप लोग शायद ही यूज करते हैं। गाइस वीडियो कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट में जरूर बताना। और गाइस वीडियो और चैनल का कंटेंट पसंद आए तो आप लोग इस वीडियो का एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.